हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम class 10 english का chapter number 1 a letter to God से important questions को समझेंगे, जो कि आपके बोर्ड एग्जामिनेशन से 2023 में 100% कंफर्म है कि क्वेश्चंस यहाँ से ज़रूर मिल जाएगा। तो इन क्वेश्चंस की तैयारी आप लोग अच्छे से ज़रूर कर लेना। चलिए एक एक करके हम सभी क्वेश्चंस और उसके आंसर्स को समझते हैं। देखो, ये जो चैप्टर है, इस चैप्टर के जो राइटर हैं वो है जी एल फ्यूंटस। ठीक है, अगर आपके एग्जामिनेशंस में कैरेक्टर लिखने के लिए आ जाता है कि लेंचो का कैरेक्टर लिखो या फिर पोस्ट मास्टर का कैरेक्टर लिखो, तो इस चैप्टर में आपके दो ही कैरेक्टर हैं, इसके कैरेक्टर को आप यहाँ से लिख सकते हो। ठीक है, मैंने यहाँ पे कैरेक्टर दोनों का लिख दिया है, काफ़ी इजी वे में लिखने का कोशिश किया है जिससे कि आपको समझ में आ सके। बाकी चैप्टर तो आपने पढ़ा ही है, आपको पूरा कैरेक्टर समझ में आ जाएगा। अगर जिन बच्चों को हिंदी में पूरा स्टोरी समझना होगा, अभी तक समझे नहीं होंगे या फिर रिवाइज करना होगा, तो यहाँ पे हमने हिंदी में भी देख लो पूरा स्टोरी जो है वो लिख दिया है। तो आप इसका स्क्रीनशॉट करके अभी रख लो, ठीक है, बाद में फिर इसको अच्छे से एक बार पढ़ लेना, आपको पूरा चैप्टर समझ में आ जाएगा। मैंने आपको यहाँ पे पूरा चैप्टर को अच्छे से लिख के दे दिया है। ओके, तो यहाँ से ना सिर्फ आप लोग को important questions मिल रहा है, बल्कि पूरा चैप्टर भी आप लोग को, अ, स्टोरी के साथ और कैरेक्टर्स के, के साथ भी मिल रहा है। चलो अब यहाँ से हम important questions को देखते हैं, पेज नंबर वाइज हम यहाँ पे समझेंगे। और स्टूडेंट, जैसे कि आप लोग को पता ही है कि डेट शीट निकल गई है और फर्स्ट दिन यानी कि 27 फरवरी को english की फर्स्ट एग्जामिनेशन होनी है। तो english में बहुत सारे बच्चों को प्रॉब्लम हो रही थी कि english की तैयारी हम कैसे करें, तो आप लोग के लिए यहाँ पे मैं एक किताब को सजेस्ट कर दे रहा हूँ। एजुकार्ट की ये वाली सैम्पल पेपर है english की, तो इसको आप लोग बाय कर लेना। यहाँ पे नए नए टाइप के क्वेश्चन दिए हुए हैं जो कि आप लोग के एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे बच्चों को ग्रामर में प्रॉ-, प्रॉब्लम हो रही थी, तो यहाँ पे आप लोग का ग्रामर का आप क्विक रिवीजन कर सकते हो। ग्रामर का पूरा यहाँ पे समझाया हुआ है, साथ ही ऑप-, टॉपर्स का आंसर शीट भी दिया हुआ है, तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो कि जो टॉपर्स रहे हैं उन्होंने किस तरह से अपने आंसर्स को लिखा हुआ है। जैसे कि आप लोगों को पता ही होगा कि english में आप लोग का 40 मार्क्स का जो क्वेश्चन रहेगा वो रीडिंग, राइटिंग और ग्रामर से रहेगा, और बाकी जो आपका 40 मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा तो वो लिटरेचर से रहेगा। तो लिटरेचर का तो मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों को करवा ही रहा हूँ, साथ ही इसमें भी क्वेश्चन बहुत सारे दिए हुए हैं, वहाँ से भी आप अपने क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर सकते हो, यहाँ से भी आपके क्वेश्चन मिलेंगे। साथ ही आपका ये जो 40 मार्क्स का क्वेश्चन है इसका तैयारी करना आप लोग के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, खास करके जो आपका रीडिंग और ग्रामर सेक्शन से रहेगा। तो इसकी तैयारी करने के लिए आप लोग को ये बुक खरीदनी पड़ेगी, जिस डिस्क्रिप्शन पे इसका हमने Buy Link दिया हुआ है, वहाँ पे क्लिक करके आप सिंपली इस बुक को काफ़ी इजी वे में परचेज़ कर सकते हो। सैम्पल पेपर है, करीब इसमें 10 प्लस सैम्पल पेपर दिए हुए हैं। CbsE ने जो सैम्पल पेपर निकाली थी उसका भी इसमें एक सॉल्यूशन के साथ पूरा आंसर की दिया हुआ है। तो यहाँ से आप ग्रामर और राइटिंग सेक्शन की काफ़ी अच्छा प्रैक्टिस करके नंबर अच्छा ऑब्टेन कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो ग्रामर के क्वेश्चन दिए हुए हैं, तो इन क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर सकते हो। और हाँ, अगर किसी भी तरह का कोई भी प्रॉब्लम होगा तो आप लोग कमेंट जरूर करना। सबसे पहले पेज नंबर 5, यहाँ पे ये जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सबसे पहले ये तो यही है कि what did Lencho hope for. Lencho किस चीज़ का होप कर रहा था? तो लेंचो एक अच्छी रेन का वर्षा अच्छा हो इसका होप कर रहा था। अच्छा वर्षा होता तो उसकी फसल भी अच्छी होती, तो अच्छी बरसात की लेंचो को होप था। ओके, सेकेंड क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है कि why did Lencho say the rain drops were like new coins. Lencho ऐसा क्यों कहता है या फिर ऐसा क्यों वो सोचता है कि जो रेन ड्रॉप्स है वो एक न्यू कॉइन्स की तरह उसके लिए है। तो Lencho compare the rain drops with new coins because they were promising him a good harvest resulting in more prosperity. उसको ऐसा लग रहा था कि रेन ड्रॉप्स उसके लिए एक न्यू कॉइन की तरह है, क्योंकि जो रेन ड्रॉप्स था वो उसके, उसके फसल को अच्छा कर सकते थे, साथ ही उसको और भी ज़्यादा धनवान बना सकते थे, या फिर हम बोल सकते हैं कि उसकी जो फसल थी वो काफ़ी अच्छी हो सकती थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि how did the rain change. जैसे बरसात तो होती है लेकिन रेन इसके बाद किस तरह से चेंज हो जाती है और लेंचो के फील्ड के साथ क्या होता है। तो जो रेन है वो हेल स्टॉर्म में सडनली बदल जाता है, बहुत स्ट्रॉन्ग हवाएं चलने लगती है। ठीक है, बाद में अगर देखा जाए तो लेंचो का जो फील्ड होता है जिसने क्रॉप्स लगाए हुए थे वो सारे क्रॉप्स डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, बर्बाद हो जाते हैं। ठीक है, तो इसको याद रखना, इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में आ सकता है। आइए क्वेश्चन पूछा गया है कि what were Lencho's feeling when the hail stopped. Lencho का फीलिंग कैसा रहता है जब हेल स्टॉर्म जो था वो रुक जाता है, तो, तो वो बहुत ज़्यादा दुखी होता है। ग्रीफ का मतलब होता है दुखी होना। तो जो लेंचो होता है वो बहुत ज़्यादा दुखी होता है क्योंकि उसकी जो फसल थी वो पूरी तरह से बर्बाद हो चुकी थी और उसका जो फ्यूचर था वो भी एक तरह से देखा जाए तो पूरा अंधेरे में चला गया था, क्योंकि उसकी जो फसल थी उसकी पूरे साल की जो फसल थी वो उसने उसमें रोपी थी, तो खाने के लिए समझ लो कि उसके पास अब कुछ भी रहा नहीं था। तो इस वजह से उसके लाइफ पे बहुत ज़्यादा अफेक्ट पड़ा था इस हेल स्टॉर्म के आने पर। नेक्स्ट पेज नंबर यहाँ पे 6 से अब क्वेश्चन दिया गया है कि whom did Lencho have faith in, what did he do. Lencho को किस पर बहुत ज़्यादा विश्वास था और उसने क्या किया? तो ऑब्वियसली लेंचो को गॉड पे काफ़ी ज़्यादा विश्वास था और उसने क्या किया, तो वही है, उसने भगवान को पत्र लिखा जिसमें उसके जो पैसे बर्बाद हुए थे फसल में, तो उस उन पैसों की मांग की थी, यानी कि 100 पैसों की मांग की थी। ठीक है, he wrote a letter to God demanding him a hundred pesos to sow his field again. उसने भगवान को पत्र लिखा जिसमें उन्होंने 100 पैसों की मांग की जिससे वो फील्ड से, फिर से फील्ड में जो फसल है वो बो सके।
अब उसने पत्र लिखा, पत्र लिखने के बाद सेंड किया तो लेटर कौन पढ़ा, तो लेटर ऑब्वियसली पोस्ट मास्टर लोग पहले पढ़ेगा, तो वही पोस्ट मास्टर लोग ने लेटर को पढ़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि what did the post master do after reading a letter. Post master ने क्या किया लेटर को पढ़ने के बाद? तो पोस्ट मास्टर ने क्या किया, द पोस्ट मास्टर लव, पहले तो जो पोस्ट मास्टर था वो काफ़ी ज़्यादा हंसता है, लेकिन जल्द ही वो सीरियस हो जाता है, ठीक है, क्योंकि लेंचो को भगवान पे बहुत ज़्यादा विश्वास था, तो वो नहीं चाहता था कि पोस्ट मास्टर जो था वो नहीं चाहता था कि लेंचो का भगवान पर से जो विश्वास है वो उठ जाए। ओके, तो he did not want to shake Lencho's faith, वही चीज़ अभी हमने बताया। He decided to collect money and send it to Lencho on behalf of God. और वही है कि उसने कुछ पैसे अपने साथियों के साथ कलेक्ट की, साथ ही अपने सैलरी का एक पार्ट लेंचो को दिया और साथियों के साथ मदद के साथ करीब सेवेंटी या सेवेंटी, हाँ सेवेंटी पैसों जो है वो लेंचो को एक पत्र में डाल के भगवान ने दिया है ऐसा करके लेंचो को जाके वो देता है, ठीक है। नेक्स्ट आगे पेज नंबर सेवन से एट में क्वेश्चन फर्स्ट दिया गया यहाँ पे कि was Lencho surprise to find a letter for him with money in it. क्या लेंचो सरप्राइज रहता है कि उसको लेटर मिल जाता है भगवान के द्वारा दिया हुआ जिसमें पैसे रहते हैं, लेकिन पैसे कितने थे, सेवेंटी। तो नहीं, लेंचो सरप्राइज नहीं रहता है क्योंकि उसको भगवान पे अटूट विश्वास था, उसको लग ही रहा था कि पैसे तो मेरे पास आ ही जाएंगे, ठीक है। तो आगे वही चीज़ यहाँ पे लिखा गया है कि God as he believe that God will God will help him, उसको लग रहा था भगवान मेरी मदद जरूर करेंगे। ओके, तो जैसे कि अभी हमने कहा ना कि वो हंड्रेड पैसों की मांग की थी, लेकिन उसके पास सेवेंटी पैसों ही जो पोस्ट मास्टर लोगों ने कलेक्ट करके जो है लेंचो को दिया था। तो वही चीज़ यहाँ पे है कि वो बहुत ज़्यादा गुस्सा क्यों होता है, what made Lencho angry, तो there were only seventy pesos in the envelope, envelope में केवल सेवेंटी पैसोस था, जबकि लेंचो ने हंड्रेड पैसोस की डिमांड की थी, तो इस वजह से वो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा होता है। लास्ट क्वेश्चन दिया गया है कि why does the post master send money to Lencho, जो पोस्ट मास्टर था वो लेंचो को पैसे क्यों भेजता है। Why does he sign the letter God, उसने लेटर का साइन क्यों किया दिया। तो देखो इस तरह का क्वेश्चन हमने एक ऊपर में भी देखा है कि जो पोस्ट मास्टर था वो लेंचो को पैसे क्यों भेजता है, क्योंकि लेंचो को भगवान पे अटूट विश्वास रहता है, तो वो विश्वास कायम रहे इस वजह से जो पोस्ट मास्टर था वो लेंचो को पैसे भेजता है, ठीक है। और उसने लेटर का ही नाम क्यों लिखा, तो वही चीज़ यहाँ पे फिर वही है कि he become serious and does not want to shake his faith and decide to answer the letter. देखो लेंचो को जैसे भगवान पे काफ़ी ज़्यादा विश्वास था, तो वो चाहता था कि भगवान पर उसका जो ये विश्वास है लेंचो का वो इसी तरह से बना रहे, वो उस विश्वास को तोड़ना नहीं चाहता था। इस वजह से उसने भगवान का ही नाम लेते हुए कि भगवान ने ही ये लेटर लेंचो को दिया हुआ है, और इस तरह से लेटर भगवान का ही साइन देते हुए लेंचो पोस्ट मास्टर जो था वो लेंचो को पत्र को देता है। तो यही सब सारी चीज़ें हैं जो कि यहाँ पे दी हुई है। तो इतने क्वेश्चंस की अगर आप तैयारी कर लेते हो तो I don't think कि इससे ज़्यादा क्वेश्चन आपका इस चैप्टर से आने वाला है। आज के लिए बस इतना ही। और भी इस तरह की वीडियोस पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना। दूसरे चैप्टर का वीडियोज़ हम बहुत ही जल्दी आप लोग के लिए लेकर आएंगे। Thank you, bye bye.